नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। बिहार विधानसभा चुनाव की रणभेरी बज चुकी है। तीन नवंबर को भागलपुर नगर में चुनाव होने हैं। फिलहाल किसी भी राजनीति पार्टी के उम्मीदवारों के नाम की घोषणा नहीं की गई है। बरसों से पार्टी और राजनीति में सक्रिय रहे नेता और कार्यकर्ता टिकट की आस में अपने अपने पार्टी के आला कमानों के फैसले की आस जो रहे हैं। भागलपुर सीट से इसी कड़ी में एक नाम डॉक्टर सलाउद्दीन अहसन का आता है। डॉक्टर सलाउद्दीन तकरीबन 20 सालों से राजद के लिए नगर में काम करते आए हैं। Doctor Salauddin MM degree college Bhagalpur में प्राचार्य के पद पर होते हुए भी क्षेत्र की जनता के बीच हमेशा नजर आते हैं। साथ ही कई शांति समिति संगठन से जुड़कर समाज में एकता स्थापित करने का भी प्रयास करते रहे हैं। ऐसे में डॉक्टर अहसन को राजद से काफ़ी उम्मीदें हैं और भागलपुर से राजद की तरफ से भी मैदान में उतरने की तैयारी में है। हमारे साथ डॉक्टर अहसन हैं। सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत है।
धन्यवाद आपका।
एक प्रचार के पद पे होते हुए सर राजनीति में आना और राजद का थाम, दामन थामना, तो कुछ तो सोचे होंगे सर।
हाँ ज़रूर। एक प्राचार्य के पद पर रहते हुए नौजवानों से मिलने का ज़्यादा इत्तेफाक हुआ और उन उनको प्रेरित करने के लिए, उनको आगे बढ़ाने के लिए किसी पॉलिटिकल पार्टी का भी सहारा लेना ज़रूरी था। लालू जी की विचारधारा को जो सबको साथ लेके चलने की मैंने देखी तो मैंने रा, राजद पार्टी को ही ज्वाइन किया और उसके विचारधारा, उसके सिद्धांत को ही मैंने आगे बढ़ाने की कोशिश की।
सर, भागलपुर में अगर देखा जाए तो अभी तक जो है बात हमेशा विकास की हुई है। जब जब चुनावी चुनाव का समय आता तो बात विकास की होती है, लेकिन जमीनी स्तर पर कितना विकास हुआ है यह हमारे सामने, आपके सामने, सभी लोगों के सामने है।
ये तो हकीकत है कि जितने भी नेता आए और जिन्होंने जो वादे किए वो वादे ज़मीन पर नहीं उतरे। भागलपुर की जनता के साथ धोखा हुआ, चाहे वह एयरपोर्ट का मामला हो, हवाई जहाज़ उड़ने का मामला हो, राजधानी चलने का मामला हो, एम्स खुलने का मामला हो, आईआईटी खुलने का मामला हो, सारे इस पर विफल रहा। इवन के ये स्मार्ट सिटी कहलाया, स्मार्ट सिटी के होने से चार साल हो चुका, लेकिन इस चार साल में भी स्मार्ट सिटी का कोई रूपरेखा भागलपुर की ज़मीन पर नहीं उतरता हुआ नज़र आया। इवन के तिलका मांझी चौक पर एक ट्रैफिक लाइट लगा और उसी को हम लोग इसका विकास का मुद्दा ये समझ लिया कि यही स्मार्ट सिटी की पहचान है, जबकि वो भी दो महीने के बाद बंद पड़ा नज़र आता है। और ट्रैफिक तो भागलपुर की सबसे बड़ी समस्या, अगर ट्रैफिक में सुधार हो जाए, जहां मुझे पंद्रह मिनट आधे घंटे में पहुंचना होता है, वहां मुझे दो से चार घंटे लग जाते हैं और समय की बर्बादी होती है। इसलिए तो कोई चीज़, कोई एक चीज़ से भी भागलपुर की जनता सेटिस्फाइड नहीं है। पिछले जितने भी राजनीतिक यहाँ से विधायक आए, इवन के ये पुल जो है संपार के पास जो पुल है वो पुल बहता है और रोड लोग उसमें नहीं चल पाते हैं।
भोलानाथ।
कुछ पूर्व के विधायक का ये एक मुद्दा रहा था कि मैं आऊँगा तो इसे बना दूंगा, लेकिन समस्या ज्यों की तो पड़ी हुई है।
बरसों से सर राजद में आप सक्रिय रहे हैं और राजद में महानगर पद अध्यक्ष पद पर आप काबिज भी रहे हैं।
हम्म, बेशक जी।
जब पार्टी नई कमेटी की घोषणा की तो उसमें आपको कोई भी पद नहीं मिला, लेकिन बात यहाँ पर आती है कि पद नहीं मिलने के बाद भी, बरसों से राजनीति में सक्रिय रहने के बाद भी आप अभी तक जो है दामन थामे हुए हैं।
जी। देखिए, हम तो पहले ही बोल चुके हैं कि मैं लालू जी के सिद्धांत से जुड़ा था, मैं किसी पार्टी के लालच में नहीं आया कि मुझे पद मिलेगा या टिकट मिलेगा तो मैं इसमें रहूँगा, ऐसी कोई मेरी कामना नहीं थी। और पद नहीं दिया तो ये आला कमान के सोचने का बात है, या लोकल जो बड़े नेता हैं उन्होंने नहीं समझा होगा, तो मैं पूर्व में भी ऐसे बयान दे चुका हूँ, इसलिए नहीं दिया हो। लेकिन जिस पार्टी को पकड़ा उसके सिद्धांत से मेरा पूरा दिली लगाव है और हम चाहते हैं कि जो निचला तबका है, जो बेचारा गरीब पढ़ा लिखा नहीं है, अनपढ़ है, खेती गृहस्थी करता है, उस उनको आगे आना चाहिए। और अगर आए आगे वो आएंगे तो उनकी भी तरक्की होगी, हमारे शहर के भी डेवलपमेंट होगा और हमारा सूबा, हमारा देश भी तरक्की करेगा। इस विचारधारा से मैं प्रेरित हूँ।
तो क्या लगता है इस बार के बिहार विधानसभा चुनाव में इस बार जो है राजनीति मैदान में भागलपुर सीट से उतरने की पूरी तैयारी है?
अगर आला कमान मुझे टिकट देगी तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि बहुत इससे उतरेंगे और जीत के भी दिखाएंगे।
और आला कमान सर अगर आपको आपके नाम पर मोहर नहीं लगाती है तो
मैं पार्टी के साथ हूं, पार्टी की मदद करूंगा, जो भी कैंडिडेट आएंगे उनको भरपूर मदद करूंगा।
कहीं ऐसा तो नहीं हो सकता सर बगावती तेवर भी अपना सकते?
बगावती तेवर मैं तब तक नहीं अपनाऊंगा जब तक कि पार्टी मुझे पूरी तरह से बगावत करने पर मजबूर न कर दे।
आपको लगता है सर कि पार्टी अगर आपको मौका देती है तो भागलपुर की विकास होगी, जो भागलपुर शहर बरसों से अपेक्षित रहा है?
ज़रूर होगी, इसलिए कि मैं किसी पद पर न रहते हुए भी, एक प्राचार्य के पद पर रहते हुए भी, सबसे पहले मेरा जो दिली ख्वाहिश रहता है कि भागलपुर का सौहार्द बना रहे, ये हिंदू मुस्लिम एकता जो है उसको हमेशा कायम रहे। और इसके लिए अगर कहीं पर कोई ज़रूरत पड़ती है तो मैं बिला झिझक उस जगह पहुंचने की कोशिश करता हूं। अगर ये सौहार्द नहीं बना रहेगा और हम सारा चीज़ स्मार्ट सिटी बना दें, हम स्मार्ट नहीं होंगे तो बेकार होगा। इसलिए सबसे पहला कि कॉमनल हारमोनी बनी रहे, सौहार्दपूर्ण माहौल हो, इसमें कोई भी बिजनेसमैन अपने बिजनेस को खुले तरीके से कर पाएगा। जब माहौल ख़राब होगा तो एक डर का माहौल होगा, और डर का माहौल होगा तो वो कोई भी काम, चाहे वो स्टूडेंट हो तो वो ठीक से पढ़ नहीं सकेगा, बिजनेसमैन है तो बिजनेस सही से नहीं कर पाएगा, बाहर से लोग यहाँ कुछ खरीदने नहीं आएंगे कि यहाँ तो मारकाट होता है, नफरत फैलाया जाता है। तो पहला मेरा जो मुद्दा होगा कि भाईचारगी हमेशा बनी रहे, ये पहला मेरा मुद्दा यही रहेगा।
सर, राजद में बरसों से सक्रिय रहे हैं और राजद में अभी भी हैं और राजद पार्टी की बातों को आप राष्ट्रीय स्तर तक रखे हैं और वैसे पार्टी में पर, प्रदेश स्तर पर भी आपको पद नहीं मिलना तो कहीं ना कहीं लगता है कि अपेक्षित किया गया है, उपेक्षित किया गया है।
जी। हम्म। उपेक्षित करने का मतलब देखिए होता क्या है कि पॉलिटिक्स में मदद करने वाले कम होते हैं, टांग खींचने वाले ज़्यादा होते हैं, और उनको कहीं लगता है कि इनको आगे बढ़ाया तो ये बहुत आगे तेज़ी से नहीं भाग जाए, तो उन लोग का कुछ तो रहता है कि भाई इनको यहीं पर रोका जाए, ब्रे, ब्रेक लगा दिया जाए, बैरियर लगा दिया जाए, ये ये भागलपुर में सीमित रह जाए। हो सकता है ऐसा सोच हो, मेरी सोच तो यही है कि इस वजह से मुझे छोड़ा गया होगा।
सर, अगर राजनीति की बातों से हम लोग निकल जाएं तो एक सवाल मेरा है कि भागलपुर की जनता से खासकर राजनीति मुद्दों से हटकर क्या कहना चाहेंगे?
जी। राजनीति एक ही सारे जो अगर सही आपके पॉलिटिशियन मिल गए, सही विधायक मिल गए, सही एमपी मिल गए, तो ये शहर बहुत तेज़ी से फैलेगा। आज जब मैं ये सुनता हूँ कि दरभंगा से हवाई जहाज़ चलेगी, एम्स वहाँ खुलेगा, तो मेरे यहाँ क्या कमी है? मैं दरभंगा से बेहतर आबादी में हूँ, बेहतर तरीके से भागलपुर है उस शहर से, और हवाई जहाज़ दरभंगा से उड़ रहा है, जहाँ हो सकता है कि उतने कस्टमर मिले न मिले, लेकिन मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि अगर ये भागलपुर से चलता तो वहाँ से ज़्यादा कामयाब होता। और मैं अपने जो प्रेजेंट में एमपी या एमएलए जितने भी इस क्षेत्र के हैं उनसे अनुरोध करना चाहूँगा कि वो इस चीज़ पर डट के लगे और भागलपुर शहर को ये सौगात दें, हम लोग उनके ऋणी रहेंगे।
सर, राजनीति इतिहास को अगर देखें तो भागलपुर शहर की जो कमान है वो आपको ऐसा लगता है कि सही नेताओं के हाथ में नहीं गया हो, क्योंकि विकास को देखकर ऐसा लगता है।
देखिए, हो सकता है कि उनकी ख्वाहिश हो कि हम इस शहर को, हर पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव की ये ख्वाहिश होती है कि मैं बेहतर से बेहतर काम करूं, लेकिन एक बेहतर से काम करने के लिए उनको पूरी यहाँ से लेके स्टेट लेवल, हाई लेवल तक में मदद की ज़रूरत है। और राजनीति, गलत राजनीति हर जगह हावी है। मैं अगर अपोजिशन से जीत गया हूँ तो रूलिंग पार्टी नहीं चाहती है कि इनके द्वारा ये काम हो, जिसके चलते भी हम समझते हैं कि भागलपुर उपेक्षित हो रहा है।
शहरवासी क्या समझे सर डॉक्टर अहसन को, एक प्राचार्य, मास्टर साहब या फिर एक नेता?
देखिए, अगर वक्त ज़रूरत है तो मैं समाज सेवी भी हूँ, और अगर छात्रों के बीच हूँ तो मैं प्राचार्य भी रहता हूँ, लेकिन उनका एक भाई, उनका एक गार्जियन बन के ज़्यादा रहना चाहता हूँ। मेरे कॉलेज में अगर छात्र आते हैं, मैं ये फीलिंग नहीं होने देता हूँ कि मैं कोई गैर प्रिंसिपल हूँ, मैं तुम्हारा अभिभावक हूँ। और इस कैंपस के अंदर अगर कहीं तुम्हें, लड़कियाँ भी मेरे यहाँ पढ़ती हैं और लगभग पाँच से छः हज़ार लड़के हमारे यहाँ स्टूडेंट्स हैं, तो उनको ये महसूस नहीं होने देता हूँ कि मैं कहीं घर से बाहर हूँ। उनको घरेलू माहौल देना चाहता हूँ। और जहाँ पर उनको दिक्कत होती है कि वह पढ़े, तो पढ़ने में अगर उनको ये होता है तो मैं कोचिंग खुलवा दिया हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट कोचिंग भी चलता है वहाँ सरकार के द्वारा है, और उससे भरपूर मदद मिलती है। जबकि वो माइनॉरिटी कोचिंग है, लेकिन मैं सिर्फ माइनॉरिटी लड़के को नहीं लेता हूँ, मैं आसपास के जितने भी छात्र गैर मुस्लिम भी हैं उनको भी कहता हूँ कि तुम सीखो। अगर मुझे सत्तर सीट मिला तो दस बीस सीट और बढ़ा लेंगे, और उनको पढ़ने में कोई ये नहीं है। तो ये चीज़ आप कहीं से भी पता चला सकते हैं। मैं अपने मुंह से अपनी बात को क्या कहूँ, ये काम बहुत अच्छे ढंग से चल रहा और अच्छा सी टेट वगैरह में रिजल्ट भी हमारे सेंटर ने अच्छा दिया। वहाँ डॉक्टर तनवीर साहब हैं जो मेरी पूरी मदद करते हैं इसको चलाने में, इसलिए कि समय मेरे पास उतना नहीं रह पाता तो मैं किसी चीज़ को इंचार्ज बना दिया और बहुत अच्छे, बल्कि हमारी कमेटी जो गवर्निंग बॉडी है, जो सेक्रेटरी है, प्रेसिडेंट है, वो भी मुझे भरपूर सहयोग देते हैं। एक तो मैं सीनियर हूँ और वो लोग कुछ जूनियर है, तो इस लिहाज का भी मुझे फ़ायदा मिलता है कि वो मतलब हम हमें पूरी मदद करते हैं। और इससे इसलिए मेरा कॉलेज मेरा अच्छी तरीके से चल रहा है, इसलिए कि कोऑर्डिनेशन है। अगर गवर्निंग बॉडी मुझसे खिलाफ रहेगी तो शायद कॉलेज को इतना डेवलप करने में हमको परेशानी होता। और इस कम समय में भी बस सरकार की एक निगाह होगी तो वो जो सरकारी महकमे से जितने पैसे अदर कॉलेजेस के प्रोफेसर को, कंस्टिट्यूएंट वाले को मिलते हैं, मुझे भी मिलेगा। और एक अगर अच्छी सरकार आएगी और एजुकेशन को बढ़ावा देना चाहेगी तो ज़रूर अच्छा होगा। जैसा कि अभी अपग्रेड किया गया बहुत सारे स्कूल को, तो मैं उसमें कहना चाहूँगा अभी वर्तमान सरकार से कि आपने स्कूल को तो अपग्रेड कर दिया, जहाँ एट क्लास की पढ़ाई चल रही थी वहाँ टीचर नहीं थे और ठीक से पढ़ाई नहीं हो पा रही थी।
बेस मेरा वो है।
हाँ, बेस है, और हम बेस को अगर कमज़ोर कर देते, तरी को कमज़ोर कर दीजिएगा और पांच मंजिला बिल्डिंग उठाइएगा तो वो बिल्डिंग नहीं रहेगी। उसी किस्म से एजुकेशन को अगर अच्छा बनाना तो आपको बेसिक टीचिंग अच्छी देनी है, न कि मार्क्स पर बहाली करना है। आप एक सिपाही का इंटरव्यू लेते हैं, उसको दौड़ाते हैं, लेकिन एक टीचर को आप नंबर देख करके अपॉइंट कर लेते हैं, तो ये नहीं होना चाहिए। उनको उन, उनका इंटरव्यू होना चाहिए, उनका लिखित परीक्षा होना चाहिए, तब ये बहाली होगी। और उस पर टाइम टू टाइम उन पर सरकार की निगाह भी रहनी चाहिए कि बच्चे को ये कैसे पढ़ा रहे हैं। और
सर, आखिरी सवाल होगा आपसे और कम शब्दों में हम चाहेंगे जवाब कि ईश्वर कहें या अल्लाह, दोनों तो एक ही हैं, और उनके बाद अगर कोई आता है नीचे नाम भगवान का तो वो शिक्षा देने वाले शिक्षक होते हैं, और आप प्राचार्य हैं, तो मैं चाहूँगा सर कि एक प्राचार्य के तौर पर आप शहर की जनता को किन मुद्दों पर इस बार मतदान करने की आग्रह, अपील या निवेदन करेंगे?
मैं उनसे ये निवेदन करूँगा कि आप एक अच्छे कैंडिडेट को चुनें, जो उसको चुनने के लिए आपको ये देखना होगा कि आपके पास जो कैंडिडेट आ रहे हैं इससे पहले आपके सुख दुख में शामिल थे कि नहीं, इस शहर की परेशानियों में वो शामिल थे कि नहीं। तो ऐसे कैंडिडेट को ज़रूर चुनें। और वैसे कैंडिडेट जो सिर्फ सीजनल आ जाते हों उस उससे परहेज़ करें, चाहे वो कोई भी पार्टी का हो।
जी बिल्कुल। हमारे साथ जो है भागलपुर एमएम डिग्री कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर सलाउद्दीन हसन सर थे, और मैं भी चाहूँगा कि आप इस कोरोना काल में पूरी सावधानी बरतें और पूरी सावधानी के साथ लोकतंत्र के इस महापर्व में हिस्सा लें और अपने नज़दीकी मतदान केंद्र पर जाकर अपने मतों का प्रयोग करें। मेरा नाम विकास कुमार सिंह, कैमरे के पीछे सुमित राज। हमारा ये बातचीत देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।